हेलो दोस्तों सौगत है अब सभी का बीएस रिव्यूज में आज हम लोग रिव्यू करेंगे नेट्फिक्स के वेब सिरीज क्रिस्मस फ्लो को तो इस वीडियो को इन तक ज़रूर देखना तो चलिए शुरू करते हैं तो क्रिस्मस फ्लो ये वेब सिरीज आज ही नेट्फिक्स पर रिलिस हुई है इस सिरीज में तीन एपिसोड है और हर एपिसोड 45 मिट से लेकर 55 मिट के बीच का है और आगे कुछ भी बोलने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि अगर आप लोगों को रोमैंटिक सिरीज देखना पसंद आती है तो शयद आपको इस सिरीज काफ़ ज़ादा पसंद आने वाली है लेकिन एक न्यूटरल आडियोंस को इस सिरीज कैसी लगेगी इस पर तो मैं आगी वीडियो में बात करूँगा अगर हम इसकी कहानी की बात करें तो ये कहानी है मारकस नाम के एक रैपर और लीला नाम के एक जनरलिस्ट की तो किस तरह से ये दोनों मिलते हैं पर किस तरह से इन दोनों में प्यार होता है पर आगी जाके इन दोनों की लैफ में क्या क्या होता है यही सब इस series की कहानी है अगर हम इसके screenplay की बात करें तो इस series के screenplay ठीक ठाकी है याने बहुत जाद अच्छा तो नहीं है लेकिन बहुत जाद खराब भी नहीं है क्योंकि जिस तरह से series start होती है और अपने पूरी situation को establish करने की कुशिश करती है वो सब इतना अच्छा तो ही कि अगर आप लोगों को romantic series देखना पसंद आती है तो आप उन सारी चीज़ों को काफी पसंद करने वाले हो क्योंकि उन सारी चीज़ों को काफी typical way में लिखा गया है मतलब जिस तरह से यह दोनों दूसरी बार मिलते हैं उसी से आप यह समझ जाओगे कि इस series आगी जाके कैसे end होने वाली है क्योंकि जिस तरह से series का वो scene लिखा गया है न वो इतना ज़्यादा घिसा पिटा है कि बस क्या ही बोलू लेकिन फिर भी आपके series के साथ एक हलका full का connection बन जाएगा और फिर जिस तरह से series आगी बढ़ेगी और अपनी पूरी situation को explore करने स्टार्ट करेगी वो सब भी आप enjoy करोगे although इस पूरी series में आप अपना बिल्कुल भी दिमाग नहीं लावा सकते हो और भी ज़्यादा अच्छी से connect हो जाते हैं और जहांतर बात है character development और characters के विशके dynamics की तो सभी characters को इतने अच्छे थे तो लिखाई गया है कि हमारा अलगबग सभी characters के साथ एक ठीक ठाक सा connection बन जाता है और जो characters के बिशके dynamics है वो भी मुझे ठीक ठाक की लागया है और अगर हम acting की बात करें तो सभी actors का कम अच्छा है बहुत अच्छा तो नहीं बोलूँगा लेकिन अच्छा ज़रूर है और जहांतर बात है direction और editing की तो direction तो इस series का काफी typical है कोई director ने कुछ भी नया और अलग नहीं किया है और director ने इस पूरी series को काफी routine बनाया है और ज शायद आपको इस series काफी जादा पसंद आने वाली है लेकिन अगर आप एक neutral audience हो तो भी आप इस series को देख सकते हो आपको एक ठीक ठाक सा time pass हो जाएगा तो आपको इस series देखनी है नहीं या आपके उपर है और अगर आप लोगों ने इस series देख लिए हो तुमझे comments में अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत